Dosto Agar आपके पास में इंस्टाग्राम पर एक से ज़्यादा अकाउंट है, एक्स्ट्रा अकाउंट आपसे बन गए हैं या फिर आपने न्यू अकाउंट बनाया है, आप इंस्टाग्राम को यूज़ नहीं करना चाहते हैं और आप ये चाहते हो कि जो अकाउंट हमने बनाया है या फिर अगर आपके पास में कोई एक्स्ट्रा अकाउंट है उसको परमानेंट के लिए डिलीट करना चाहते हो और आप डिलीट करने की कोशिश कर रहे हो लेकिन आपसे डिलीट नहीं हो रहा है, आपको पता नहीं है किस तरीके से डिलीट होगा। पहले क्या होता था कि हम इंस्टाग्राम की ऑफिशियल एप्लीकेशन से ही अपने अकाउंट को डिलीट कर लिया करते थे, लेकिन अभी न्यू अपडेट के बाद में हम वहाँ से डिलीट नहीं कर पाते। अब हमें किसी और जगह से उसको डिलीट करना होता है परमानेंट के लिए। अगर आप यही चाहते हो कि हमारे इंस्टाग्राम जो अकाउंट जो एक्स्ट्रा बन चुका है या फिर कोई इंस्टाग्राम का अकाउंट जो आपको डिलीट करना हो उसको परमानेंट के लिए डिलीट कैसे करना है, video के अंदर आपको यही बताया जाएगा। video को बिना स्किप किए आपको एंड तक देखना होगा। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं IG HELP YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको लेकर के चलता हूं मोबाइल की स्क्रीन पर और मैं आपको वहां पर स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने किसी भी इंस्टाग्राम के अकाउंट को परमानेंट के लिए डिलीट कर सकते हो। तो आइए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर।
अपने इंस्टाग्राम को परमानेंट डिलीट करने के लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में अपनी आईडी को लॉगिन करना होगा, उस अकाउंट को लॉगिन करना होगा जो कि आप डिलीट करना चाहते हो। और ये आप काम जो करेंगे वो ब्राउज़र के अंदर आकर करेंगे। ब्राउज़र के अंदर आएंगे, इंस्टाग्राम डॉट कॉम लिखेंगे, वहाँ अपना यूज़र नेम पासवर्ड डालोगे, उसके बाद में आईडी को लॉगिन कर लेंगे जिस तरह से हमने यहाँ पर लॉगिन किया हुआ है। लॉगिन करने के बाद में नीचे प्रोफाइल पर यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद में ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, एरो का निशान बता रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको एक हेल्प का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर सबसे ऊपर में हेल्प सेंटर है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर थोड़ी सी लोडिंग होगी और ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर आप थ्री लाइन आपको यहाँ पर नज़र आ रही है, राइट साइड में आपको थ्री लाइन नज़र आ रही है, एरो का निशान बता रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में जो ना ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। सेकंड नंबर पर आपको मैनेज your account वाला एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर जो है ना आप डिलीट your account एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर सेकंड नंबर पर आपको डिलीट your instagram account एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे और स्क्रॉल करेंगे कुछ इस तरह से, और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डिलीट your account का, एरो का निशान आपको बता रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर जो ना आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद में आप यहाँ से रीज़न सेलेक्ट करेंगे कि आप इसको डिलीट क्यों करना चाहते हैं। कोई भी यहाँ पर रीज़न दे सकते हो, मैं सबसे नीचे वाला दे, दे देता हूँ। यहाँ पर आप अपनी मर्जी से दे सकते हो। और यहाँ पर री एंटर your password, ये आपसे पासवर्ड मांग रहा है आपकी आईडी का, जो आपका अकाउंट जिसको आपको डिलीट करना है उसका पासवर्ड डालने के बाद में डिलीट, नीचे जो अकाउंट आ रहा है ना डिलीट और आपका यूज़र नेम, इस पर क्लिक कर देंगे और आपका जो अकाउंट होगा सक्सेसफुली हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। I hope कि आपको ये video अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।